चाचा जी हमको गाली देते हैं, गुस्सा होते हैं मेरे मेरे से गुस्सा रहते हैं, ये रहते हैं, वो रहते
के निकाल दे दूगो खा
हैं। ये ना एकदम अजीबे करती है। Hey guys good evening welcome back to this new vlog new video उम्मीद है सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। हम भी ठीक ठाक है, क्योंकि मेरे साथ आप लोग जैसे बहुत अच्छे अच्छे सपोर्टर्स हैं और ऊपर वाले का आशीर्वाद है तो अभी तक सब कुछ बढ़िया बढ़िया है। आज पता है क्या हुआ? आज सुबह से लाइट कटा हुआ था इन्वर्टर एकदम डाउन था फ़ोन में बैटरी नहीं था, कुछ भी नहीं था, इसलिए हम वीडियो अभी अभी साढ़े चार बजे शुरू कर रहे हैं। साढ़े चार, शाम का साढ़े चार हो रहा है गाइस क्या करें? और अब भी आया है लाइट, अभी भी बैटरी बहुत ज़्यादा नहीं है, पाँच परसेंट बैटरी में हम वीडियो बनाना शुरू कर रहे हैं। लेकिन हाँ अभी हम पहले फ़ोन चार्ज कर लेते हैं, उसके बाद कंटिन्यू करते हैं। हे गाइस गुड मॉर्निंग और आज है नेक्स्ट डे कल से कंटिन्यू बारिश हो रहा है डाल्टनगंज में भी और और भी जगह पे। हाँ और जगह हो रहा है कि नहीं हमको उतने अच्छे से लेकिन पता नहीं है, लेकिन हाँ डाल्टनगंज के आसपास वाले एरिया में तो हो ही रहा है। आपके साइड बारिश हो रहा है कि नहीं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और कल से पता है क्या है? आ, कल से ना इन्वर्टर डाउन और लाइट कटा हुआ था। कल हम कुछ भी वीडियो नहीं कर पाए कुछ भी ब्लॉगिंग नहीं कर पाए क्योंकि लाइट ही नहीं था और एकदम अंधेरा अंधेरा हुआ पड़ा था। इन्वर्टर डाउन सब कुछ खत्म बंद एकदम। और अभी भी देखिए ना कैसे एकदम हवा चल रहा है हवा चल रहा है एकदम बारिश हो रहा है मतलब ठंडा ऐसे बढ़ा दिया। क्या ही बोले। अभी तो खैर हम अभी लेने भी जाना है हमको स्कूल। एक चीज़ बताना था मतलब बोलना था हमको एक हम कमेंट पढ़े ठीक है? आ, उससे पहले हम कुछ और भी थोड़ा दिखा रहे थे। मम्मी पूजा वूजा कर ली है हम तो पूजा वूजा किए नहीं और मम्मी की और निकी किचन में ही है। लोग तो किचन में ही खाना वाना बना रही है। हम साग नहीं खाएँगे।
नहीं खाओगी?
नहीं। काहे कि साग में बड़ी पिल्लू था।
तो प्रोटीन का काम करेगा।
प्रोटीन तुम ही खाओ हम नहीं पिएँगे। अच्छा जी।
ज़्यादा नहीं
आप पकौड़े नहीं खाने की मम्मी?
नहीं दीदी छान देना है।
हाँ? हम हम रिकॉर्ड कर रहे तो मम्मी हंस रही है कि, कि सब रिकॉर्ड करती है।
नहीं नहीं वो बात अब तुम बोले पकौड़ी खाए तो नहीं बोले थोड़े सब्ज़ी बना दो।
तो
हम तुम लोग छान के निकाल दे दूगो खा
ये ना एकदम अजीबे करती है।
आप देखो तुम भी खा ले अब वो देखो कढ़ाई मार दिए बोले सब।
छाने देती नहीं कि तेल का कढ़ाई था।
और सब्ज़ी कहाँ पे बनाते हैं? कुकर में?
मिक्की ना हमेशा इसी करती है, पता ही ना बहुत एकदम क्या ही बोले इसको, इसके बारे में तो बाद में बताएँगे। लेकिन गाइस पता है एक चीज हम बता रहे हैं, हम हमसे ना कोई कमेंट करके पूछा कि जो भी थे वो पूछे हमसे कि हम हमको उतना नाम नहीं याद है कि आप लोग का कंडीशन इतना ख़राब है, मतलब फाइनेंशियल कंडीशन इतना ख़राब था, तो आप लोग अपने पापा का आप रांची के सैमफोर्ड हॉस्पिटल में, क्योंकि वो हॉस्पिटल बहुत एक्सपेंसिव है तो वहाँ पे कैसे इलाज करवाएँ, कैसे वहाँ पे आ, सारा कुछ करवाएँ, उनका ट्रीटमेंट कैसे करवाएँ। तो हम बता दें कि उनका ट्रीटमेंट कैसे हुआ है। तो आ, मेरे पापा जो है ना मेरे पापा लोग तीन भाई थे तीन भाई हैं ठीक है? लेकिन क्या है कि आ, हर सुख दुख में हर चीज़ में पापा और छोटे पापा साथ रहे हैं। और हम और किसी के बारे में कोई टीका टिप्पणी नहीं करेंगे लेकिन हाँ आ, पापा और छोटे पापा हमेशा से साथ में रहे हैं। और ऐसा बहुत टाइम आया है ना बहुत ऐसा ऐसा हम देखे हैं घर में। मतलब अच्छा भी बुरा भी फैमिली में है तो अनबन तो होना ही है सबके घर में होता है। लेकिन जो भी प्रॉब्लम के टाइम में छोटे पापा हमेशा साथ रहे हैं हमेशा साथ रहे हैं। हाँ मेरे चाचा जी हमेशा साथ रहे हैं। अभी पापा का इतना ज़्यादा तबीयत खराब था मतलब अभी से दो साल पहले मतलब एकदम पापा का नहीं बचने वाला कंडीशन था। उस समय सारा पैसा छोटे पापा लगाए थे। और कुछ कुछ हेल्प मेरे मामा जी मामी जी लोग भी किए हैं जो कि जमशेदपुर में प्रॉपर ये लोग जमशेदपुर के रहने वाले हैं। मेरा नानी घर जमशेदपुर है। लेकिन जो एक प्रॉपर पैसा लगाना होता है तो वो छोटे पापा लगाए हैं। और उस समय तो जैसे पापा का हालत बहुत ज़्यादा ख़राब था ना, बहुत ज़्यादा ख़राब था। तो मे, मेरी छोटी मम्मी, मेरी चाची जी, कुछ भी जैसे हम लोग तो अलग अलग है, खाना पीना अलग अलग बनता है, एक ही घर में है लेकिन खाना पीना अलग अलग है। वो कुछ भी बनाती थी, कुछ भी बनाती थी, सबसे पहले वो पापा के लिए निकाल के रख देती थी कि हॉस्पिटल वगैरह जाना है तो ये लेकर के जाना। चाहे मम्मी के साथ छोटी मम्मी भी कभी कभी चली जाती थी हॉस्पिटल, हम लोग भी चले जाते थे। जो मेरे कज़न ब्रदर हैं वो भाई है या फिर जो अभी जिस बहन का शादी हो गया, वो लोग वो लोग भी हॉस्पिटल आते जाते रहते थे। मतलब साथ में फैमिली का सपोर्ट पूरा था, पूरा सपोर्ट था। और पैसा से जो भी था वो छोटे पापा ही किए हैं। तो ये चीज़ हम नहीं भूल सकते हैं, हम नहीं भूल सकते हैं। कुछ लोग हमको कमेंट करके, हम बहुत पहले का एक वीडियो में अपना कमेंट देखे थे, कोई जान पहचान का ही होगा इधर ही का, जो जिसको थोड़ा जलन उलन होगा, तो वो कमेंट कोई किया था कि अरे इसके तो चाचा जी खुद ही इसको गाली देते रहते हैं, मतलब मेरे चाचा जी हमको गाली देते रहते हैं। तो उस भाई को ना हम बहुत साफ साफ शब्द में समझा दें कि मेरे चाचा जी गाली दें, चाहे मारे, चाहे कुछ करें, वो मेरे चाचा जी ही रहेंगे, ठीक है। और चाचा जी तो हम लोग कभी बोले नहीं, हम लोग छोटे पापा और छोटी मम्मी बोले हैं। तो जब ये बात निकल के आया है तो उस पर भी हम एक बात बता दें।
हमको ना मेरे फैमिली में पूरा पूरा सपोर्ट रहता है, पूरा पूरा सपोर्ट, पूरा पूरा सपोर्ट, क्योंकि मेरे पापा, मेरे फैमिली में सबको पता था कि हम अपना रिलेशन कभी नहीं खराब करना चाहते थे, कभी नहीं। हम एट एनी कॉस्ट अपना रिलेशन बचाना चाहते थे और यही कारण था कि हम उतना दिन बर्दाश्त किए थे, बहुत बर्दाश्त किए थे, बहुत। और बर्दाश्त करने का कोई लिमिट होता है ना भाई, सीमा होता है ना, कोई किसी चीज का भी कुछ लिमिटेशन है। मेरा रिलेशन खराब हुआ, उसके चलते मेरे पापा भी रोए हैं, मेरी मम्मी भी रोई है, मेरे छोटे पापा भी बहुत परेशान हुए हैं, वो भी परेशान हुए हैं। हम नहीं बोल सकते उनको क्यों नहीं हुए हैं, हुए हैं। ऐसा ऐसा दिन जो हमको धमकी दे के गया था लड़का, जो हम, हम, हम वीडियो उसका नहीं बनाए, जो हमको धमकी दिया था ना, मेरे, मेरा पति का जो बहुत प्रिय दोस्त है, वो आया था एक बार, आज से कुछ साल पहले का बात बता रहे हम। ये लोग बोलेरो से, बुले, बुलेरो, बोलेरो क्या होता है, उससे आए थे ये लोग घर पे रात को साढ़े बारह बजे, और मेरे हस्बैंड ड्रामा करके गए थे। वही लड़का आया था साथ में, पूरा दारू पी करके टूर था, पूरा टुल था दारू पी करके, और आ करके और मेरे हस्बैंड अपने हाथ से ना आगे का जो फ्रंट शीशा होता है गाड़ी का, उसको ऐसे मार के तोड़ दिए थे। और हमको डर लग रहा था, मान लीजिए वही हाथ से अगर एक बार ऐसे हमको मार वार देते तो मेरा तो हालत खराब। अपने आप को शरीफ आदमी नहीं दिखा सकता है ना, जब तुम शरीफियत किए नहीं हो तो तुम शरीफ दिखा नहीं सकते हो। बहुत हराश हुए हम, बहुत बहुत मारपीट, बहुत वॉयलेंस फेस किए हैं। मेरे छोटे पापा उस दिन इतना परेशान थे, पापा को तो खैर और ये सब चीज़ से दूर रखते थे। वो उस दिन हमको बोले थे ना कि तुम क्यों इतना रोते रहती हो उसके पीछे। वो भी थोड़ा गुस्सा, मतलब गुस्सा उनको भी आ जाता है कभी कभी, क्यों तुम इतना उसके पीछे रोते रहती हो, उसके पीछे परेशान रहती हो, नहीं रखना चाहता है, नहीं रहना चाहता है, छोड़ो, तुम्हारा दूसरा जगह शादी कराएंगे, ऐसे करके वो बोल दिए थे। बोल, हमको बोले थे, मैंने मेरे पे गुस्सा होके, क्योंकि हम ना हमेशा पति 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 करते रहते थे। लेकिन आज के डेट में हम बता रहे हैं, मेरे घर का एक परिवार ऐसा नहीं है मतलब जो कि तैयार है। वो लोग भी अब चाहते हैं कि मत रहो उसके साथ, मत रहो, तुम उसके साथ रह के कभी खुश नहीं रही हो, कभी खुश नहीं रही हो। और ये सही बात है गाइस, हम कभी खुश नहीं रहे, कभी नहीं। वो आए दिन फैमिली के सामने तो सबके सामने ड्रामा करने से ना वो इंसान चूका नहीं है। तो आज मेरा परिवार भी ये चीज़, अब तो मम्मी पापा सब लोग बोलते हैं कि अगर वो वो भी नहीं रहना रखना चाहता है और तुम भी अब उसको दिमाग से हटा दो, पूरा कंप्लीटली हटा दो। मेरे पास पूरा फैमिली का सपोर्ट है, क्योंकि हम गलत नहीं थे, गलती तुम किए थे। हम तो तुम्हारे साथ रहने के लिए बहुत मरे जा रहे थे, बहुत मरे जा रहे थे। और जो लोग ये बोलते हैं ना कि मेरे चाचा जी हमको गाली देते हैं, गुस्सा होते हैं, मेरे मेरे से गुस्सा रहते हैं, ये रहते हैं, वो रहते हैं तो हम एक बात बता दे रहे हैं। मेरे परिवार में ना सब लोग हमसे बहुत प्यार करते हैं, सब लोग हमसे बहुत प्यार करते हैं। हाँ मेरा स्वभाव है, हम हम बहुत सॉफ्ट हार्टेड है, हम दिल से किसी से अगर हम प्यार करते हैं ना तो दिल से, दिलो जान से करते हैं। और अगर किसी से नफरत हुआ तो फिर ऐसे तो जल्दी किसी से होता नहीं है ये सब चीज़, लेकिन हाँ अगर कोई मेरे, मेरे ये से कोई हट गया तो फिर उसको वो तुम अपने घर के चाहे लाख बहुत बड़े हो, तुम अपने घर में ही सीमित हो, मेरे लिए तुम कुछ नहीं हो, ऐसा मेरे साथ सीन है। और हम थोड़ा सा शॉर्ट टेम्पर है क्योंकि गुस्सा आ जाता है हमको भी, और जब गुस्सा आता है तो फिर हम किसी के नहीं होते हैं। हम तो सोचते हैं कभी कभी कि मेरे पति कितना हमको गलत तरीके से लिए, वो जितना अपना हम जितना अपना दिखाए हैं ना उटपटांग अपना तेवर मेरे सामने, उनको नहीं पता था कि शिवानी उनसे बहुत प्यार करती थी, बहुत प्यार करती थी, बहुत प्यार कर, हम उनको खोना नहीं चाहते थे यार, हम किसी कीमत पे खोना नहीं चाहते थे उस इंसान को, तभी हम उनका इतना तेवर बर्दाश्त किए थे। नहीं तो अगर हम तो बोलते ही चीज़ कि अगर मेरे पति की जगह कोई दूसरा लड़का रहता ना, अगर कोई दूसरा लड़का रहता और वो इतना तेवर दिखाता तो उसको हम पता नहीं का करते, वो हमको भी नहीं पता। लेकिन हम अपने पति का बर्दाश्त किए और मतलब अपने हस्बैंड का इतना इतना बर्दाश्त किए तेवर, तो सिर्फ और सिर्फ रीज़न इतना ही था कि उनको हम यहाँ से यहाँ से दिल से हम खोना नहीं चाहते थे उस इंसान को। बहुत प्यारा लगता था हमको वो इंसान, बहुत प्यारा, शकल से एकदम भोला भला टाइप, मतलब बहुत अच्छे हमको लगते थे, बहुत अच्छे। लेकिन हम शादी के एक महीना के बाद से जब सारा कुछ देखे, बहुत दिन बर्दाश्त किए, बहुत कुछ, तो धीरे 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 वो रिस्पेक्ट, वो प्यार, एकदम दिल वाला प्यार, वो धीरे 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 फिर खत्म होते गया। वो इंसान खुद ही खत्म करता है ना। हम तो उस इंसान का हर जगह साथ देने को तैयार थे, हर जगह, और दिए भी है। उनके साथ दुकान में भी बैठे, वो भी हम पे झूठा झूठा एलिगेशन लगा दिए थे, पेपर ऊपर में जो सेक्शन नाइन का केस किए थे वो सब पे झूठा पूरा आरोप लगा दिए थे कि ऐसा ये की वो की फलना के ढेकना के। हमको वो पेपर पढ़ के बहुत खराब लगा था। फिर हमको समझ में आया था कि हाँ केस बनाने के लिए तो कुछ ना कुछ लिखना ही होता है, ठीक है, लेकिन आपको सिग्नेचर करते समय नीचे इतना भी नहीं हुआ। फिर हमको अब हमको समझ में आता ना यार कि वो मेरा वो मेरा नहीं था। जो आपका होगा ना वो आपको इतना तकलीफ नहीं दे सकता है, वो आपको इतना नहीं रुला सकता है यार, आपको चार आदमी के सामने इतना बेइज्जत नहीं कर सकता है, इतना नहीं मार सकता है, इतना नहीं गरिया सकता है। तो वो मेरा था ही नहीं ना, क्यों हम उसके पीछे इतना पगलाए हुए थे। आज मेरे सपोर्ट में सब लोग हैं, हाँ आज अगर हम सेकंड मैरिज करने के लिए भी रेडी होते हैं, मेरा फैमिली रेडी रहेगा। बसरते हमको कुछ, कोई अच्छा चूज़ करना होगा, कोई अच्छा सा वैसा कुछ। लेकिन हम सच बताएँ, हमको ना अभी किसी पे ट्रस्ट नहीं होता है। ट्रस्ट का बहुत भयानक वाला इशू हो गया है, बहुत भयानक। अभी कोई आ करके बोल भी देना कि बहुत प्यार करता है फलाना ढिकना तो मेरे से वो हजम नहीं होता है, डाइजेस्ट नहीं होता है कि कैसे विश्वास करे दोबारा किसी पे, नहीं होता है। मे बी वो समय के साथ धीरे धीरे होगा, जिसको आना होगा आएगा, जिसको जाना होगा जाएगा। अब ये सारा सीन हो गया है। तो ये सारा बात था, ये तो हम पैसा वाला क्लियर किए कि हाँ वो पापा का ट्रीटमेंट कहाँ से हुआ था। और दूसरी बात कि मेरे घर में, मेरे फैमिली में सब लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं। हाँ हम बहुत, हम कभी कभी बहुत गुस्सा करते हैं क्योंकि हम शॉर्ट टेम्पर है। जब मेरा गुस्सा आता है तो फिर हम आगे पीछे हमको कुछ नहीं दिखता है, कुछ नहीं दिखता है, कुछ नहीं दिखता है, ऐसा कुछ है मेरे साथ। माँ पापा तो सपोर्ट करते हैं, मम्मी पापा तो पूरा सपोर्ट में रहते हैं, लेकिन हाँ मेरे छोटे पापा छोटी मम्मी लोग भी पूरा सपोर्ट में रहते हैं, हर सुख दुख में साथ खड़े रहते हैं। एक घर में है तो हर सुख दुख में साथ खड़े रहते हैं। तो हम कैसे बोल देंगे किसी को, नहीं बोल सकते ना। और अगर वो हमको चार बात सुनाएंगे भी ना, मेरे छोटे पापा के लिए मैं स्पेशली बोल रहे हैं, हम सुन लेंगे, हम सुन लेंगे। इसलिए सुनेंगे क्योंकि वो उतना करते भी हैं। और मम्मी बताती थी कि जब हम छोटे थे ना, तो देखिए चाचा जी छोटे पापा हैं तो मेरे से तो बहुत बड़े हैं, तो जब हम छोटे थे ना तो यही ठंडा का दिन था, तो मम्मी ना वो होता है ना आग उग जला के बोरसी, जिसमें अंगीठी उंगीठी जला करके और बच्चा लोग का ये सब सेका उका जाता है चेस्ट वगैरह, तो मम्मी ना वैसे ही सेक रही थी। तो मम्मी थी जमशेदपुर की, मम्मी को इतना चूल्हा चौकी नहीं आता था वो सब समझ में, तो मम्मी ना मेरा ये हिप्पी मेरा पीछे में बट वो सेक रही थी, तो इतना ज़्यादा सेक दी थी कपड़ा से कि वो पूरा लाल हो गया था। तो मम्मी बताती है कि छोटे पापा देखे थे ना उस समय, तो बोले इतना छोटा बच्चा का पूरा एकदम ऐसे करके सेक के पूरा लाल उल कर दिए हैं, ऐसे सेकना चाहिए पूरा। मैंने छोटे पापा गुस्सा हो रहे थे, मम्मी कुछ कुछ बताती है तो लगता है कि नहीं यार हमको लोग, चाहे मेरी छोटी मम्मी, जब हम छोटे थे तो छोटी मम्मी उस समय मेरी छोटी मतलब वो नहीं थी, कज़न सिस्टर नहीं थी, वो नहीं हुई थी। मेरी छोटी मम्मी हमको बहुत मानती थी, हमको अपने मायके ले जाना, आ, हर कुछ करना मेरे लिए भी वो करती थी। तो हम लोग को लोग इतना इतना से देखा है ना, इतना इतना गोदी से देखा है। आज मेरी मौली है, उसको कोई हम अगर हम बोल देंगे कि उसको कोई मार देगा ये कर देगा, वो नहीं हम मान सकते ना। उसको सब लोग इतना से देखा है, पाला है, पोसा है, निक्की को निक्की इतना की है, मम्मी इतना की है, छोटी मम्मी लोग भी बहुत करती है। छोटे पापा लोग, मौली अभी भी छत उत पे जाती है तो छोटे पापा के पास जाके हक से बोलती है, नाना जी ये वाला बिस्किट ले आइएगा। तो छोटे पापा बोलते हैं ठीक है बेटा हम ला देंगे, चाहे मामा जी से मंगवा देंगे। तो ये सारा है, ऐसा नहीं है कि हमको मेरे फैमिली में फैमिली सपोर्ट नहीं रहता है या फिर कुछ भी। मेरा परिवार सब तरफ़ से मेरे साथ है, क्योंकि सही जो गलत हुआ है वो सबके सामने है। सब लोग जानते हैं कि क्या गलत किए हैं, क्या लड़की के साथ सही में क्या गलत हुआ है, सब लोग जानते हैं, इसीलिए सब लोग साथ भी देते हैं। ये सारा बात है। तो गाइस इस ब्लॉग को ना और हम बहुत ज़्यादा इस वीडियो को लॉन्ग नहीं करेंगे, बहुत दिल का बात हम सबके साथ शेयर कर दिए। बारिश अभी भी हो रहा है, हम चले मौली को लेने और हम कल कुछ भी नहीं कर पाए थे रिकॉर्ड वगैरह, जिसके लिए हम क्या बोले, पूरा अंधेरा था, क्या ही करते। तो फ़िलहाल इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं और बाकी का कल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो चैनल पे नए होंगे ना तो सब्सक्राइब ज़रूर से करके जाइएगा, क्योंकि मेरा वीडियो ना डेली आता है। और कोई भी सजेशन देना चाहते होंगे, कुछ पूछना चाहते होंगे तो कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, बताइएगा। So thank you so much for watching मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय टेक केयर।